Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Sant gahira guru विश्वविद्यालय सरगुजा अंबिकापुर का न्यू अपडेट के बारे में। तो ये जो अपडेट है आपके रहने वाली है Sant gahira guru विश्वविद्यालय सरगुजा अंबिकापुर का एग्जामिनेशन फॉर्म आपका स्टार्ट हो गए हैं। कैसे आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है आज के वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा, जिससे आप मिस्टेक फ्री फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कैसे फिल करना है, बीएससी, बीकॉम, बीए और ऑल जो जितने भी आपके कोर्स होंगे सारे कोर्स का आपको बताया जाएगा कि आपको कैसे फिल करना है एग्जामिनेशन फॉर्म। तो आपको कोई भी गलती नहीं करना है, बिना मिस्टेक के आपको फॉर्म को फिल करना है। साथ ही वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। सबसे पहले फॉर्म अप्लाई करने से पहले आपको इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन होता है वो आपको रीड कर लेना है ज़रा सा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन 2024 का। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा डेट, आपका जो इम्पोर्टेंट जो डेट होता है वो आपका रहने वाला है 20/12/2023 से आप 22/12/2024 तक आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद अगर आप अप्लाई करते हो तो आप अप्लाई कर पाओगे, पर आपको 100 रुपया फीस देना होगा विलंब शुल्क। 23/1/2024 से आप 29/1/2024 तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हो विलंब शुल्क के साथ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र में आ जाना है। यहाँ पे आपको सर्च क्या करना है, यहाँ पे sggcg। तो सिंपली आपको यहाँ पे sggcg आपको इस प्रकार आपको सर्च कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सर्च करेंगे sggcg या आपको Sant gahira guru विश्वविद्यालय सरगुजा अंबिकापुर भी आप सर्च करेंगे तो इसका जो ऑफिशियल जो साइट होता है वो आपको इस प्रकार यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले लिंक में क्लिक करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे फ्रंट में ही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा स्टूडेंट लॉगिन, कॉलेज लॉगिन और यूनिवर्सिटी लॉगिन। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए सिंपली क्या करना है, आपको यहाँ पे स्टूडेंट लॉगिन में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप इधर से भी एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना चाहेंगे तो आप यहाँ पे कर सकते हैं सब्जेक्ट सेलेक्ट करके, पर आप यहाँ पे डायरेक्टली लॉगिन करके आप यहाँ पे सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे यहीं से डायरेक्ट लॉगिन करके। तो सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, स्टूडेंट लॉगिन में सबसे पहले यहाँ पे आपको आ जाना है। इसके बाद आपका जो user ID होता है वो आप यहाँ पे फिल करेंगे, password जो भी होगा वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। इसके बाद आपको साइन अप कर लेना है या साइन इन कर लेना है। अगर आपको आपका password मालूम नहीं है तो यहाँ से आप फॉरगेट password कर सकते हैं। user ID आपको मालूम नहीं है, password दोनों मालूम नहीं है तो आपको यहाँ पे री सेंड user ID password में आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको user ID मालूम नहीं है तो यहाँ पे आप इसको ब्लैंक छोड़ेंगे। आधार कार्ड का जो नंबर होगा 12 डिजिट का, वो नंबर आपको फिल कर देना है। ये आपका जो इनरोलमेंट नंबर होता है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। ये आपका जो नाम होता है वो फिल करेंगे। पिताजी का नाम आपको फिल करना है, डीओबी यहाँ पे आपको फिल कर देना है। बेसिक से जानकारी यहाँ पे आपको फिल करके क्या करना है, आपको सर्च कर देना है। सर्च करेंगे तो आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। उसमें आपको क्या करना है, सेंड कर देना है आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर और ईमेल में आपका जो user ID और जो password होता है आपका सक्सेसफुली भेज दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपको आपका जो रजिस्टर मोबाइल नंबर आपका बंद है या आपके पास वो सिम नहीं है तो आपको करना क्या है, इसका ऑफिशियल जो हेल्पलाइन नंबर होता है उसमें आप कॉल करके आप अपना user ID और जो password होता है वो आप रिकवर कर सकते हैं। इसके बाद आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए user ID और जो password होता है वो आप फिल करेंगे और आपको साइन इन कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे साइन इन कर लेते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली क्या करना है, आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है। यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा अप्लाई फॉर एग्जाम फॉर्म, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इससे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका आपका किसी प्रकार का जानकारी अगर मिस्टेक है, अगर आप उसको एडिट करना चाहते हैं तो आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने से पहले आपको वो जानकारी एडिट करना होगा। जैसे कि आपका प्रोफाइल में कोई भी जानकारी आपका एडिट करने की आवश्यकता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे व्यू या एडिट प्रोफाइल में जाके सबसे पहले आपको यहाँ पे क्लिक करके एडिट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो भी जानकारी एडिट करना है वो जानकारी आप प्रोफाइल का एडिट कर सकते हैं। जैसे कि आपका नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, आपका जेंडर यहाँ पे आप चेंज करना चाहेंगे कर चेक कर सकते हैं। ऐसे ही आपको कैटेगरी चेंज करना है तो कर सकते हैं। ऐसे ही आपका डीओबी चेंज करना चाहेंगे, mail ID, mobile number, Aadhaar card का नंबर, एड्रेस वगैरह चेंज करना चाहेंगे, कोरस्पॉन्डिंग permanent address अगर आप चेंज करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। चेंज करने के बाद आपको सिंपली क्या करना होगा, यहाँ पे आप नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे अपडेट का एक आपको यहाँ पे लिंक देखने को मिल जाएगा। अपडेट में आपको क्लिक कर देना है। जैसे अपडेट में क्लिक करेंगे तो आपका जो भी प्रोफाइल होता है वो आपका यहाँ पे एडिट हो जाएगा, अपडेट हो जाएगा। इसके बाद आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करने के लिए सिंपली आप क्लिक करेंगे यहाँ पे अप्लाई फॉर एग्जामिनेशन फॉर्म में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो एग्जामिनेशन जो फॉर्म होता है वो आपका यहाँ पे इन स्टेप में कंप्लीट होने वाला है। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऐड करना होगा, आपका यहाँ पे ऐड रिमूव न्यू एग्जामिनेशन यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना होगा सब्जेक्ट, प्रीवियस मार्क्स डिटेल देना होगा, अटैच करना होगा डॉक्यूमेंट। यहाँ पे आपका जो प्रोफाइल होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। Then यहाँ पे आपको अप्लाई कर देना है एग्जामिनेशन फॉर्म को। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऐड या रिमूव न्यू एग्जामिनेशन में आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आपका जो एग्जामिनेशन जो फॉर्म होता है वो आपका स्टार्ट हो जाता है। सबसे पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है एग्जामिनेशन, किस एग्जाम के लिए आप यहाँ पे देना चाहते हो, कौन सा एग्जाम आप यहाँ पे देना चाहते हो। तो आपको यहाँ पे मल्टीपल देखने को मिल जाएगा एग्जामिनेशन, जैसे जैसे कि आपको बैचलर ऑफ यहाँ पे फिजिकल एजुकेशन यहाँ पे आपको पार्ट टू देखने को मिल जाएगा। ऐसे ही अगर आपको यहाँ पे बीए पार्ट वन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, बीए पार्ट टू के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जिसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। बीए पार्ट थ्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, बीबीए पार्ट थ्री टू के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको मल्टीपल जो कोर्स होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा।
ऐसे ही अगर आप B Com part one, B Com part two, B Com part three के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बैचलर ऑफ एजुकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपका जितने भी कोर्स होते हैं इनमें से आपका जो कोर्स होता है वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे बीएससी पार्ट वन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं बायो ग्रुप के लिए, मैथ ग्रुप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा मैथ्स ग्रुप। जिस भी ग्रुप से आप यहाँ पे बिलोंग करते हैं, जो भी आपका ग्रुप होगा वो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल देखने को मिल जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पे B C A part one, B C A part two, B C A part three, यहाँ पे आपको मल्टीपल देखने को मिल जाएगा। जैसे एम ए कर रहे हैं तो आपको एम ए यहाँ पे फाइनल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जियोलॉजी आपका जो भी सब्जेक्ट होगा वो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे मैं आपको B S C part one से आपको दिखाता हूँ अप्लाई करके। B S C part two या B S C part one में यहाँ पे मैं आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ। बी एस सी पार्ट टू यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कैटेगरी। तो आपका जो कैटेगरी होता है रेगुलर है, प्राइवेट है, नॉन है आपका यहाँ पे, या आपका एक्स एक्स है, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो इनमें से आपका जो भी होगा वो आपको क्या करना है, सबसे पहले कैटेगरी सेलेक्ट करना है। रेगुलर है तो रेगुलर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है, जो भी आपका कॉलेज होगा वो कॉलेज आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। मल्टीपल यहाँ पे कॉलेज का जो लिस्ट होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा, कॉलेज आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। देन यहाँ पे आपको क्या करना है, एड एग्जाम में आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे ऐड करेंगे तो आपका जो कॉलेज होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपने यहाँ पे गलत कॉलेज सेलेक्ट कर लिया है तो आप यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं और आप फिर से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम आपका नहीं होगा। तो इस प्रकार आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे ऐड कर देना है आपका एग्जामिनेशन। इसके बाद आपको फिर से क्या करना है, इसी वाला प्लस आइकन में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे सब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे। पहला जो होता है ऑप्शन मैंने बता दिया है, सेकंड आपका यहाँ पे सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। तो सिंपल यहाँ पे सेलेक्ट सब्जेक्ट में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो सब्जेक्ट होता है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो सिंपल यहाँ पे यहाँ पे सेलेक्ट का एक आपको बटन देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो सब्जेक्ट होता है वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि आपका एफ सी यहाँ पे हिंदी भाषा है, एफ सी आपका यहाँ पे आपका इंग्लिश लैंग्वेज है, इन्वायरमेंट स्टडी है, तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। Mathematics, physics, chemistry, computer science, वो आपको यहाँ पे मल्टीपल देखने को मिल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैथ्स ग्रुप में आपका यहाँ पे कंप्यूटर साइंस भी आता है, केमिस्ट्री भी आता है, तो इन दोनों में आपको सेलेक्ट करना है। अगर आपका दोनों सब्जेक्ट है, जैसे केमिस्ट्री भी है और आपका यहाँ पे कंप्यूटर साइंस भी है, तो आपको दोनों में सेलेक्ट करना है। अगर आपका यहाँ पे केमिस्ट्री नहीं है तो आपको केमिस्ट्री को हटा देना है, कंप्यूटर साइंस है तो आप यहाँ पे कंप्यूटर साइंस सेलेक्ट करेंगे। ऐसे ही अगर आपका केमिस्ट्री है, कंप्यूटर साइंस नहीं है, तो आप यहाँ पे इस प्रकार आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, डाटा को यहाँ पे क्या करना है, सब्जेक्ट को यहाँ पे आपको सेव कर देना है। जैसे यहाँ पे आप सेव करेंगे तो आपका जो सब्जेक्ट होता है यहाँ सक्सेसफुली सेव का जो होता है मैसेज आपको प्राप्त हो जाएगा। देन यहाँ पे आपको फिर से क्या करना है, आपको यहाँ पे अप्लाई फॉर एग्जामिनेशन फॉर्म में आपको फिर से क्या करना है, आपको क्लिक करना है। देन यहाँ पे हमने दो स्टेप आपको बता दिया है, फर्स्ट और सेकंड जो स्टेप होता है वो मैंने आपको बता दिया है। अब आपका यहाँ पे प्रीवियस मार्क्स डिटेल यहाँ पे इसमें आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका प्रीवियस जो मार्क्स डिटेल होता है इसमें आपको फिर से क्या करना है, सबमिट मार्क्स डिटेल में आपको क्लिक कर देना है। कोई अगर आपका ऑप्शन आता है तो यहाँ पे आपको जानकारी को फिल करना है, नहीं तो इसको क्या करना है, आपको ब्लैंक ही छोड़ देना है, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। फिर से आपको इसमें क्लिक करना है, देन यहाँ पे आपको अटैच डॉक्यूमेंट में आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। अटैच डॉक्यूमेंट में क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सिंपली सारे बॉक्स में आपको टिक कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे वो आपको क्या करना होगा, जमा करना होगा। आपका जो कॉलेज होता है, जब आप यहाँ पे एग्जामिनेशन जो फॉर्म होता है वो आप जमा करने जाएंगे, उस टाइम आपको ये जो डॉक्यूमेंट होता है वो आपको जमा करना होगा। तो क्या करना होगा, आपको सेलेक्ट करना होगा जो भी आपके पास ये डॉक्यूमेंट होगा, जैसे कि आपके पास टेंथ है, ट्वेल्थ है, ग्रेजुएशन है, जो भी आपका जैसे टेंथ ट्वेल्थ है तो आप यहाँ पे सबसे पहले वाला जो बॉक्स होता है यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। ऐसे ही डोमिसाइल सर्टिफिकेट है किसी अथॉरिटी के द्वारा तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। S T S C O B C category है तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आपका यहाँ पे माइग्रेशन सर्टिफिकेट है ओरिजिनल तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जो भी आप डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं अपना कॉलेज में या इंस्टीट्यूट में, वो क्या करना होगा, आपको सेलेक्ट करना होगा। देन यहाँ पे आपको सेव में क्लिक करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जैसे सेव करेंगे तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से सक्सेसफुली सेव का जो मैसेज होता है वो आपको प्राप्त हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे डाउट में रहते हैं कि वो सोचते हैं कि हमारा जो मार्क्स होता है, मतलब जो भी मार्कशीट होता है वो अपलोड करने की आवश्यकता है या नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मार्कशीट जो होता है वो अपलोड करने की अभी कोई ज़रूरत नहीं है। आपको कॉलेज या इंस्टीट्यूट होता है वहाँ पे बस आपको उसका जो हार्ड कॉपी होता है वो आपको जमा करना होता है। तो सिंपली आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना होता है, बस आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जो भी आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट जमा करना चाहेंगे वो आपको सेलेक्ट करना है और आपको यहाँ पे सेव कर देना है। जो डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है उसको क्या करना है, आपको सेलेक्ट नहीं करना है, नहीं तो आपको जब कॉलेज जाएंगे जमा करने उस टाइम आपको वो डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा, तो वो क्या करना है, आपको उसको सेलेक्ट नहीं करना है। जो डॉक्यूमेंट आपके पास है वही डॉक्यूमेंट को आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्या करना है, फुल आपका जो प्रोफाइल होता है वो आपको व्यू कर लेना है। प्रोफाइल आपको इस प्रकार आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप प्रिंट आउट निकालना चाहेंगे तो आप निकाल सकते हैं, आपको चेक करना है। देन यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपका जो भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, आपका जो भी यहाँ पे जितने भी आपका मार्क्स होगा जो आपने फिल किया है वो आपको जानकारी देखने को मिल जाएगा। इस जानकारी को चेक करते हुए, वेरीफाई करते हुए क्या करना है, आपको यहाँ पे आ जाना है। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे फिर से क्या करना है, आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। अप्लाई फॉर एग्जामिनेशन फॉर्म में आपको फिर से क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई फॉर एग्जामिनेशन, इसमें आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। ये आपका लास्ट स्टेप है। इसके बाद आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। फीस का जो अमाउंट होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। लेट फीस अगर आप यहाँ पे लेट करते हैं तो आपको सौ रुपया अलग से फीस पेमेंट करना होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ का एक बटन आपको देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको जो फिर से आपका जो जानकारी होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। जानकारी को चेक करते हुए, वेरीफाई करते हुए आपको सबसे नीचे आ जाना है। देन यहाँ पे आपको करना क्या है, प्रोसीड टू पेमेंट का एक आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका प्रोसीड टू पेमेंट का अगर ऑप्शन नहीं आता है तो आपको आपको क्या करना है, चेक करना है। सबसे पहले आपने एग्जामिनेशन जो होता है वो आपने ऐड किया है नहीं किया है वो आपको चेक कर लेना है। इसके बाद आपको फिर से क्या करना है, सबसे नीचे आ जाना है, यहाँ पे चेक करते हुए, वेरीफाई करते हुए, देन यहाँ पे आपको मेक पेमेंट में आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप यहाँ पे मेक पेमेंट में क्लिक करेंगे, आपका जो पेमेंट का जो गेटवे होता है वो आपका खुल के आ जाएगा। किसके द्वारा पेमेंट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आप credit card, debit card, UPI जिससे भी पेमेंट करना चाहते हैं वो ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, यूपीआई से पेमेंट करते हैं, तो आप यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट करते हैं। अगर आप यहाँ पे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करना चाहते हैं तो आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको आपको कार्ड का जो डिटेल होता है वो आपको फिल करना होगा। सबसे पहले कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करेंगे, एक्सपायरी डेट, सीवीवी कोड यहाँ पे आपको फिल कर देना है। ऐसे ही आपका यहाँ पे कार्ड होल्डर का नाम आपको यहाँ पे फिल कर देना है। देन यहाँ पे आपको प्रोसीड में क्लिक कर देना है और आपको फीस को पेमेंट कर देना है। जैसे आप यहाँ पे फीस को पेमेंट करेंगे, इसके बाद अपना जो फाइनल प्रिंट आउट होता है वो आप यहाँ पे निकाल पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फाइनल प्रिंट आउट होता है वो निकालने के लिए सिंपली आपको आ जाना है, इसका जो डैशबोर्ड होता है यहाँ पे आ जाना है। देन यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट फॉर्म में आपको क्लिक कर लेना है। अगर आपको फीस ट्रांजैक्शन का जो होता है वो आपको निकालना है उसका आपका प्रिंट आउट, तो आप यहाँ पे फीस में आपको ट्रांजैक्शन में क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको यहाँ से अपना जो ट्रांजैक्शन का जो होता है वो आप रिसिप्ट निकाल सकते हैं या आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं। प्रिंट फॉर्म में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म का अगर आप प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो सिंपली आप यहाँ पे एप्लीकेशन में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको दोनों आपका जो प्रिंट आउट होता है वो आप निकाल पाएंगे। जैसे कि अगर आप एग्जामिनेशन फॉर्म का आप प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। ऐसे ही अगर आपको फीस का अगर आप प्रिंट आउट निकालना चाहते हैं तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं। दोनों का आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ से आपको क्या करना है, अपना जो फाइनल प्रिंट आउट निकाल लेना है भविष्य यूज भविष्य रेफरेंस के लिए, और इसको क्या करना है, आपको कॉलेज में लेके जमा कर देना है। जो भी आपने कॉलेज में जो भी डॉक्यूमेंट आपने सेलेक्ट किया है ऑनलाइन, वो डॉक्यूमेंट आपको क्या करना है, ले जाके अपना अपना जो कॉलेज होता है उसमें लेके आपको जमा कर देना है। तो इस प्रकार जानकारी है। आई होप आपको जानकारी पसंद आया होगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया है कि कैसे आप यहाँ पे Sant gahira guru विश्वविद्यालय सरगुजा अंबिकापुर का एग्जामिनेशन जो फॉर्म होता है वो फिल करेंगे। जानकारी पसंद आएगा तो वीडियो लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे comment बॉक्स में comment करेंगे।